नमस्कार, मैं हूँ बालवीर और आप देख रहे हैं बालवीर 3 बालवीर की जन्नी को फॉलो करने के लिए सब्सक्राइब टू सोनी सब एन हिट दो बैल आइकन मैं आपको विनम्र निवेदन करता हूँ कि मुझे आपको उठाने की अनुमती दे मेरी माँ की पवित्र रूह को रौशन रूहों से मिलवाने में और उनके असने गुनेगार को ढूनने में मेरी मदद करें शाब पाश पासीर झाल याइकन मेरी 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 पासीर पालवी ने तुम्हारी फोटो दोनों लड़कों को दी, क्यों? यही जानने के लिए तो मुझे आपकी हेल्प की जरूरत है तो तुम चाहदी हो कि मैं उन दुनों लड़कों से वो उगलवाओं जो वो बताना नहीं चाहते है मैं उन्हें डराओं, उन्हें धमकाओं मैडम काश्वी मैं उनके मदद करती हूँ जो मुसीबत में होते हैं मुसीबत में डालने के लिए किसी की मदद नहीं करती है और वैसे भी, तुम्हें क्या इंट्रेस्ट है इसमें तुम तो बालवीर के खिलाफ कुछ भी सुनना पसंद नहीं करती है उस दिन मैंने तुम्हें बालवीर के बारे में बताना चाहा तो तुम नाराज होगे हाज ये दो लड़के ये तुम्हें बालवीर के बारे में बता रहे हैं तो तुम परेशान है वहां से यहां तक ऐसा क्या बदला चल क्या रहा है तुम्हारे मन में कुछ भी नहीं बदना है, कुछ भी नहीं चल रहा है मैं बस यह जानना चाहती हूँ कि वो लड़के आखिल छुपा क्या रहे हैं प्लीज, क्या आप इसे मेरी मदद करेंगी ठीक, बताओ लड़के कहां रहते हैं यह तो मुझे भी बताओ ओ, तो उनकी कोई फोटो, कोई उनका नाम नहीं, पर आप उतने जादू से उनका अड्रेस तो निकाली सकती हैं ना ऐसा जादू तो सिर्फ भगवान कर सकते हैं मैं अपनी पावर से यह पता लगा सकती हूँ कि वो कहां रहते हैं, कौन है और उसके लिए कोई चीज चाहिए हूँ, उनकी कोई निशाने ऐसा तो कुछ भी नहीं है मेरे पास हाँ काश्वी, उनकी चावी इसलिए तो छुड़वाई थी मैंने तुम्हारे पास भूल कैसे गई तुम ऐसा क्या करूं जिससे इसे चावी के बारे में याद आ जाए और इस बात का शक भी ना हो कि ये सब मेरा रजा रजाया है क्यों लड़कों के चावी ये रह गए थी मेरे पास बास क्यों टुम तुम बाभत क्यों दुम बास क्यों तुम क्यों तुम ओूं चले सत्च जानने इतनी खुशी से फस रही हो मेरे जाल में तुम काश्वी ये रोशन रुख है अभी तक आई क्यों नहीं फुटिको झाल में तक आई काश्वी झाल में तक आई का आई काश्वी मा ये ये अब येना मा, मुझे माफ करतीजी, ना आपके आखरे समय में अपके पास नहीं रह पाए, अब अब मुझे माफ करेंगी ना, मा, को ए, क्यों धै, को ए, को ए, को ए, फइ बट्चाव को ए, तए ब Всे normal när प्जा़ने को ए, को ए, को ए! बचाओ, खोई रहाँ, बचाओ, बचाओ मुझे, बचाओ सकती हुए ऐसे तो हम और तुम दूस्त बन जाएंगे काश्वी, भूली हो लेकिन कहीं ना कहीं महाजादू अब भी तुम्हारे अंदर होने की कारण ऐसे डिसेशन्स ले रही हो तुम पहले तुम मुझे वालवीर का वो सीक्रट बताओ कौन वालवीर? मैं की सीक्रट नो जानता ठीक है, बताते हैं पर प्लीज इसे रोको रोक दूगी पर पहले पूरी बात बताओ, बोलो था यह जुक पूर्ट तुम्हारे साथ जो हाथ भग था, वो चुण नहीं था वो एक प्लैन था, पौलवी का प्लैन केसा प्लैन? पालवी पैसे भीए थे प्राइश ड्राइविं के और गाड़ी पल्टाने के पर क्यूँ? पता नहीं, बस बालवीर ने जो बोला, हमने वही किया बालवीर नहीं तुम्हारा पोटो हमको दिया था और बोला इस लड़की को खत्रे में डाला और गरेक टाइम पे आके वो गाड़ी रोग देगा और तुम्हारी जाहन बचा लेगा और हमें भी कुछ नहीं होने देगा और पस चार लोगों के सामने में पात तुनाएगा ये, ये क्या कह रहे हो तुम दो बालवीर ऐसा क्यों करेगा ताकि वो तुम सब की नजरों में बालवीर ही रहे और लोगों का रक्षक जो सही वक्त पर पहुच जाता है और लोगों की मदद करता है सूपर हेरो बालवीर और तुम्हें किसी को बताना मत नहीं तो बालवीर हमारी जान ले लेगा आप हम जाएं ये लगा बालवीर पे काशवी के भरोसे को पहला धक्का काशवी मैंने तो पहले ही कहा था जो लोग मदद करना चाहते हैं वो धिंदोरा नहीं पीटते और जो धिंदोरा पीटते हैं वो मदद नहीं करते बस दिखावा करते दिल से बुलाया उतार भीर गाया किसी को मेरे मदद की जरूरत है मैं चलती हूं हाई क्यों अगनी पालवीर की असलियत दिखाने के लिए लेकिन पालवीर ऐसा क्यों करेगा मा अधिशी ने तुम्हें माफ कर दिया है पालवीर किन दुनिया को बचाते बचाते ने अपने इस दिल में इस मा के लिए पुड़ा सा प्यार बचाए रखना जो लेकिन आपिए आपिए आपिपए आपिए vendo इस दिल में इस दिल में इस दो सा जवे है कि बाद के बुब है। पाद्वीर, मातिशी स्वर्क लोग चाहरे ने. पाद्वीर, में पैसे दिये थे, रैस्ट्राइगिन और गाड़ी पर्टानी थे, और बोला इस लड़की वो घत्रे में डाला, कहें टाइम पर आके वो गाड़ी रोगतेगा, और तुमारी जहन बचा लेगा. अब की थे, अग्या आओ, यहाँ! तो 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 लोग एक टो, पिखोगा है? तो पिखोगा है तो? तो उस्ट्राइए बच्वी के अधसे हुगा? झाल, पियो. पालवीर के बारे में जिस सुना, उसे लेकर परेशान हूँ ठीक, तुम्हें कुछ भी बताने की कोई जरूरत नहीं बस इतना याद रखना के तुम्हारे और मेरे बीच एक गहरा कनेक्शन है और तुम चाहू ना चाहू, मैं चाहू ना चाहू, यह कनेक्शन हमें जोड़े रखता है आप मुझे बालवीर के बारे में क्या बताना चाह रही थी? तुम्हें मेरी बातों पर रिश्वास है? तो सुनो, बालवीर एक रक्षक नहीं भक्षक है वो जानबूच कर लोगों को खत्रे में डालता है और फिर पहुँच जाता है उन्हें बचाने के लिए ताकि फेमस हो सके जो मासूम बच्चों को अपने फाइदे के लिए इस तरह फसाता हो वो तो अच्छा इंसान कहलाने के लाइक भी नहीं है सुपहीरो तो बहुत दूर की बात है समझ ही नहीं आ रहा है कि क्या सच है और क्या जूप जो पूरी दुनिया बालवीर के बारे में जानती है वो या जो उन लड़कों ने अगनी ने कहा वो मैं जानती तुब भी लोगों की तरह बालवीर पर विश्वास करती है इसी विश्वास का तो फाइदा उठाता है वो चारों तरफ ऐसा जाल बिछा कर रखा है कि सच सामने होने के बावजूद भी लोग बालवीर पर ही विश्वास करते है सच पर कोई नहीं करता पर सच तो सच है आज नहीं तो कल सामने जरूर आएगा मैं आपसे एक बात पूछू आपने ऐसा क्यों कहा कि मैं आपको देख सकती हूं क्योंकि बालवीर और मेरा कोई कनेक्शन है बालवीर और मेरा क्या कनेक्शन हो सकता है उसने हमारी तरह तुम्हें भी कोई दर्द दिया, तुम्हारे साथ कुछ गलत किया है और तुम्हें खुद को नहीं पता ऐसा कैसे हो सकता है कि बालदीन ने मुझे दर्द दिया और मुझे ही पता नहीं चला वो सकता है कि उसने तुम्हें पता ही ना लगने दिया हूं? जैसे उसी ने तुम्हारे एक्सिदेन को प्लान करके तुम्हे बचाने का नाटक किया था? अगर तुम चाहो तो मैं पनी जादुई शक्तियों से कोशिछ कर सकती हूं बता लगाने की? बस मुझे तुम्हारी फिंगर्प्रिंट्स चाहिए उन्हें को उसके लीए मेरे फिंगर्पृंस? झाहो तो मैं तुम्हारी मदद करने के लिए कह रहे थी चलती हूं मैं रोगो मुझे काश्वी क्योंकि मुझे, Tumhone'S fingerprints से ज्यादा तुम्हारे भरोसे की जरूरत है अगनी, रुको ले लो मेरे फिंगरप्रिंस देखते क्या रिजल्ट आता जैसे तुम्हारी मर्स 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 पिछले दिनों जो कुछ भी हुआ उससे हम सब बहुत परिशान हैं लेकिन परिशानी किसी समस्या का समधान नहीं है और बहुत सोच विचार करने के बाद हमने एक निर्णे लिया है और ये निर्णे बहुत महत्वपूर है जिसका असर ना सिर्फ आपके आज पर बल्के आपके आने वाले कल पर भी होगा पूरे साश्वान लोक पर और पूरे के पूरे ब्रहमांड के भविश्य पर होगा साश्वान ये क्या बूल रहा है आज से करीब सौ साल पहले हमारे पूर्वजों ने धर्ती लोक और बाकी लोकों की रक्षा करने के लिए एक परंपरा शुरू करने की योजना बनाई थी उस परंपरा का नाम है बालवीर कई सालों की रिसर्च, एक्सपेरिमेंट्स और कठिन तपस्या का परिणाम है बालवीर बालवीर किसी व्यक्ति को दी गई उपादी का नाम नहीं है बालवीर एक पहचान है एक जिम्हदारी है आपके आने वाले कल के हर एक पल को सुरक्षित रखने का वादा है वो वादा जो साशवान लोक ने पूरे ब्रहमांड से किया था और हम हम खुद को भागिशाली मानते हैं कि हमें इस परंपरा का रख्षक और बालवीर का गुरू होने की जिम्हदारी सोपिक है लेकिन इस बालवीर ने ना सिर्फ हमारा बलकि पूरे के पूरे साश्वान लोक का सर चुका दिया है और अब इस बालवीर को रोकना और पकड़ना बात मुश्किल है क्योंकि हमने ही इसे ब्रह्मांड का सबसे शक्तिशाली योद्धा बना जाए इसलिए बड़े अफसोस के साथ हमें यह ऐलान करना पड़ रहा है इस बालवीर को रोकने के लिए बालवीर के इस परंपरा को हमेशा हमेशा खेली खत्म करना होगा बालवीर की परंपरा को समात करना होगा ये मामाहिन उत्तान ने क्या बोल दिया अगर ऐसा हुआ तो मैं अगला बालवीर कैसे पनूंगा मामाहिन क्या आपने ऐसा निड़े सुना दिया मामाहिन एक गलत बालवीर की वज़े से आपने बालवीर की परंपरा ही खत्म कर दे आपका ये कदम आगे जाके हमारे लिए बहुत भार ही पड़ सकता है अगर आपने ये कदम उठाया तो भविश्य में दुबारा कभी कोई बालवीर नहीं बन पाएगा हम जानते हैं सश्माद तुम्हारी प्रतिक्रिया और तुम्हारे सवाल दोनों जायस है लेकिन हम फैसला ले चुके हैं तो क्या आप बी को अश्ट कर देंगे? हाँ हाँ